दोस्तों इस वीडियो में हम लोग सार्ठिकेंड करना सिखेंगे Microsoft Word में जैसा कि आप देख रहे हैं कि मेरा Microsoft Word open है और यहां पर मैंने एक सार्टिकेंड किया हूं सेम इसी टाइप का मैं आपको सार्टिकेंड करना सि खाऊंगा तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं तो यह पेज को हम कट कर दे रहे हैं और एक हम नया पेज लेंगे तो पेज लेने के लिए सबसे पहले Microsoft Word को open करेंगे open करने के लिए आपको start button पे click करना है और search में लिखना है आपको word जैसे आप word लिखेंगे आपको जो टॉप पे मिलेगा वो Microsoft Word का icon मिलेगा आपको लिखा हुआ में दिख जाएगा Microsoft Word आप जैसे इस पर click करेंगे आपका Microsoft Word ओपन हो जाएगा डाकॉमेंट यह हम को शो हो रहा है पर हम जो पहला काम करेंगे हम जाएंगे पेज लियाउट पर और यहां पर साइज लेंगे size A4 हम यहां पर click करेंगे by default A4 आपका रहता ही है तो मैं यहां A4 size पेज ले लिया उसके बाद हम orientation पर जाएंगे और यहां पर land escape कर देंगे land escape करने के बाद आपको यह page मिल जाएगा यह document मिल जाएगा और उसके बाद हमें क्या करना है कि इसके height and width का जो margin है वो zero कर देना है तो हम इसके height का margin zero कर दिए और इसका हम left and right का भी margin zero कर देंगे हम तो यहां से हम इसको zero कर दिये हैं जीरो करने के बाद उसके बाद आपको जो करना है वह यहां पर design करना है तो design करने के लिए आप जाएंगे इंसेट बटन पर इंसेट बटन पर शेप पर क्लिक करेंगे और यहां से एक rectangle ड्रा करेंगे रेक्टेंगल ड्रा करने के लिए हम थोड़ा सा margin राय मतब हाइड एंड वित में छोड़ देंगे और यहां से एक हम rectangle ड्रा करेंगे कि रेक्टेंगल ड्रा करने के बाद उसके बाद हम right क्लिक करेंगे इस पर और यहां पर edit point पर हम क्लिक करेंगे तो जैसे ही हमारा बन गया है उसके बाद हम इसके नीचे वाले portion पर या उपर वाले portion पर जहां बिचाएंगे वहां क्लिक करेंगे तो यह दिखी कर सकते हैं डिलीट कर सकते हैं उपन पाथ तो आपको जो बनाना हुआ शेप उस तरीके का आपको यहां पर क्लिक करना है तो मैं इसके नीचे वाले portion पर क्लिक करते हैं और यहां पर इसको हम डिलीट कर दे रहे हैं तो डिलीट करेंगे तो कुछ इस तरीके का आपको शेप मिल जाएगा शेप मिल जाएगा उसके बाद आपको क्या करना है कि इसका अगर कलर चेंज करना चाहते हैं तो इसका कलर आसानी से चेंज कर पाएंगे आप यहां पर आप आप पर जाएंगे फिलखे तो यहां पर जो कि देना है व Tabii सकते हैं में है तो दे रहा हूं और इहां पर सकते हैं मैं को फिर से इंसेट पर जाएंगे और तो इसको यहां तक हम लाएंगे ठीक है यहां लाने के बाद उसका बाद इसका कलर जो है कलर हम थोड़ा सा इसका चेंज कर देंगे लाइट कर देंगे हम यहां पर लाइट करने के बाद इसको हम यहां पर राइट क्लिक करेंगे और एडिट पॉइंट पे क्लिक करेंगे एडिट पॉइंट क्लिक करने के बाद हम यहां वार जो पॉइंट है इसको यहां पे हम मिला देंगे कि यहांपे मिला देंगे उसके बाद हम इसे क्लिक करेंगे और यहां पर इसका आॉट ड्रा करने के बाद हम यहां लाकिस को छोड़ देंगे और इसका कलर हम चेंज करेंगे यहां पर फिल कलर पर जाएंगे और यहां से इसका कलर कुछ हम इस तरीके का देंगे फिर राइट क्लिक करेंगे हम इसको और यहां पर हम एडिट पॉइंट पर क्लिक करेंगे आप यहा शोड़ेंगे। जहां से ये खتم हो रहा है ठीक है?", उसके बाद ये वाला पॉइंट आपको नीच्छे वाला पकड़ना है आप को ल स्मूड़े के हूं तो ए तरीकर करते हैं पीयुक्त का की दो कि क्लिक करना है उसके बाद त्ल के यहां को आपको एक Rectangle और यहां पर ड़ा करना है यहां ला करने के लिए आप यहां से एक Rectangle डुरा करेंगे ईंध。 यही है? उसकी इसका करएंगे और लाग यह वाला यह वाला 시간 ऑद चनल मज़ कराऊंगे उससे आप ठिल जाए तो मैं यहां पर यह कलर दे रहा हूं उसके आपको क्या करना है यहां पर एडिट शेप पे क्लिक करना एडिट पॉइंट लगा देना है यह वाला एडिट पॉइंट पकड़ के आपको इस पे लाके छोड़ देना है ठीक है और इस वाले को खीचना है हमें इसके बराबर में लाइन में कर कर देंगे तो कुछ इस तरीके का हमारा ड्रा हो चुका है कि उसके वादे हम इंसेट पर जाएंगे एक शेप हम और क्लिक बनाएंगे रेक्टेंगल शेप लेंगे और यहां से हम एक शेप क्रीइट करेंगे उसके बाद यहां पर राइट क्लिक करेंगे और एडिट पॉइंट पर लगाएंगे यहां पर हम और उसके बाद हम इसको यहां पर लाके छोड़ देंगे और यह वाले को भी थोड़ा सा हम यहां पर लाके छोड़ देंगे तो यह हमारा बन गया उसके बाद इस पर क्लिक कर और आवट्लाइन को हमें आवट्लाइन कर देना हैं उसके अधर एक शेप हमें और करेकर करना है फिर आपको शेलखना Link रेक् contribute करेंगर में यहां पर हाँ एक रड़क कर दिया और यहां गacia क्ल्ररा यहीं एक ही देना है में तो में यहां करना है हमें यह यह दिया इसके बाद इसका एक क्लिक करि Значит प्र het हो ने इसको च्रोंग ब्लेग्रिषा ने यहां यहां किंड़ करिए और यहां प्लीक किस चोड़ारी दीजिए इस वाले पर क्लिक करिए उसको भी यहां दागे आप छोड़िजिए super कि अब आपका यह डिसाइन पर्ट खतम हो गया है अब आपको सब्सक्राइब में लिखना क्या है और बापको बता रहा हुं वह इंसिए बटल भास्पर पे आपको चैक्पrevकर में लिखेंगे वह कंदर ही लिखेंगे क्योंगी जब आप text box के अंदर लिखते हैं तो आप text को move कर सकते हैं किसी भी जगे पे राइट लेफ्ट उपर नीचे अगर आप text box नहीं लिखते तो आप नहीं कर पाएंगे तो आप एक चीज का बहुत ध्यान दिजिएगा की जब आप Microsoft Word में certificate design कर रहे हैं तो आप जो भी लिखेंगे वो text box के अंदर ही लिखेंगे तो हम यहाँ text box बनाते हैं और यहाँ पर हम लिखेंगे certificate certificate अब certificate का जो font size है font size को हम बड़ा करेंगे home पर जाएंगे और यहाँ पर font size का जो हम size देंगे यह हम देंगे 48 और इसको हम बोल्ट कर देंगे ठीक है अब इसके जो box बन गया इसको हटाने के लिए हम format पर जाएंगे और यहाँ पर shape outline को हम no outline कर देंगे और इसको थोड़ा सा हम ऊपर कर देंगे ठीक है और यहाँ से ऊपर हो गया अब हम दूसरा चीज हमें जब लिखना है तो हमें फिर से insert पर जाना है और यहाँ पर shape और यहाँ पर text box को select करना है select करेंगे उसके बाद हम यहाँ पर लिखेंगे of completion तो हम यहाँ small पर लिखेंगे of completion ठीक है इसका भी font size हम बढ़ा करेंगे home पर जाएंगे और यहाँ पर इसका size हम रखेंगे 22 या 28 तो मैं यहाँ पर 28 रखते हैं और इसको font size को 28 रखके इसका जो हम center में कर देंगे इसका sorry center में कर देंगे इसको और देखिए इसका box बना है तो जैसे box पर click करेंगे यहाँ पर drawing tools आ जाएगा उसके फॉर्मिट रहेगा format पर click करना है आपको यहाँ shape outline को no outline कर देना है देखिए हमारा आगया certificate of completion उसके बाद आपको जो लिखना होता certificate में कि किस लिए presented किया गया तो उसमें एक line होती है this certificate is proudly presented to जिसके लिए presented के जाता है कोई नाम होता है जिसको दिया जाता है certificate तो उसके लिए लाइन लिखी जाती है उसका line लिखने के लिए हम insert पर जाते हैं shape और यहाँ पर हम लेंगे text box और एक यहाँ पर text box create करेंगे तो यहाँ पर आप हम लिखेंगे this certificate is proudly presented to ठीक है इतना लिखेंगे उसके इसके font को हम बढ़ा करेंगे home पर जाएंगे और इसके जो हम यहाँ पर font रखेंगे वह रखेंगे हम 22 और इसको हम center कर देंगे ठीक है यह center मैंने कर दिया और इसको हटाने के लिए box को आपको इस क्लिक करना है format पर जाना है और यहाँ पर no outline कर देना है तो आप देख सकते हैं कि इसका जो हम box था वो हट गया उसके बाद हम किसके लिए presented किया जा रहा है तो उसका हम नाम लिखेंगे नाम लिखने के लिए हम insert पर जाते हैं और shape और यहाँ पर text box फिर से ले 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 ठीक है उसके बाद इसको select करते हैं टेक्स को home पर जाते हैं इसका जो size हम लेंगे वह size लेंगे हम ट्वेंटी सिक्स 28 28 लेंगे और इसका हम box को जो इसमिता यादो लिखा हुआ है उसको हम बोल्ट कर देंगे अब आप देख सकते हैं कि इसमिता के निचे red line आ गई इसको हटाने के लिए क्लिए क्या करना वह बता रहा हूं पैसास पहले आप काम करेंगे इस box को हटा दीजिए format पर जाईए करने उसके पासस की सूलद करिए आप यहाँ पर आकर देख सकते हैं कि समिता का नाम घड गया है थोड़ा इसमिता के नम के नीचे जो dadși था वहट गया है इसको हम थोड़ा बीच में कड़ेरे हैं यह और उसके बाद हम इसके नीचे इसका हम आगर किसी कंपणी में है तो इसका कुछ आइडी नंबर होता है इंपलाई आडी नंबर होता है उसको लिखने के लिए हम इंसेट पर जाएंगे और यहां पर शेप पर और यहां पर एक एक आधि नंबर हम लिखेंगे अगर इसका भी हम टेक्स को बड़ा करेंगे सऐस के 260 टूइंसको सेंटर कर देंगे हम और इससको बMc façonフ tile फूर्म सेशिट और साइन यहां पर हम भलाए ठीक है यह हो गया हमारा उसके बाद हम एक लाइन और लिखते हैं कि किस ट्रेनिंग किया था सक्सेस्टूल हो गया उसके एक लाइन लिखने के लिए हमें इंसेट पर जाना है शेप पर और एक हमें लेना है यहां पर कि टेक्स बॉक्स और टेक्स बॉक्स एक बराना है और यहां पर लिखना है और अगया अगया कि सक्सेस्टूल है कम्प्लीशन कि आप आउन लाइन कि ट्रेनिंग और उसके बाद इसकी भी साइज हम बड़ा कर दे रहे हैं इसका साइज जो हम लेंगे वह 22 लेंगे हम और यहां पर इसके बॉक्स को टाने के लिए आपको वार्मेंट में जाना है और यहां पर इसको नौ आउट्लाइन कर देना है सिंपली यह लिख उठा उसके बाद एक चीज़ समय और लिखना होता है कि किस विसे में इसने ट्रेनिंग किया हुआ है तो उसको लिखने के लिए हम इंसेट पर जाते हैं और यहां पर शेप में और यहां से हम टेक्स बॉक्स लेंगे अब यहां पर एक लाइन क्रेट करेंगे और यहां पर हम लिखेंगे प्रिवेंटशन ऑफ अच्छ वेल हरास्मेंट आफ विमेंट में इंटर करेंगे और यहां पर वर्क्शॉप वर्क्शॉप एक चीज और ओमें आफ ओमें आफ ओमें ओमेंट लिखना होता है और उसके बाद यहां पर लिखना होता है हमें किस टेट को हुआ तो 2022-23 के कोटर टो में हुआ उसका इसको स्लेट करना है इसका भी साइज हमें बढ़ा देना है जब साइज इसका हमें रखना है चिंपना है तहौन कर देना है और यह देखेए इसको बॉक्स को हमें फॉर्मेट में जाना है कर देना है त्याहाँ देखिए आके उसकी वाद यहां पर एक हमें लिखनी है ने लिखने के लिए आप इंसर्ट रजाइए और यहां और उसके बाद टेक्स बॉक्स ली देजिए यहां पर आपको नीचे डेट लिखना है कि देट कि जून 23 और इसका भी हम साइज पढ़ा दे रहे हैं 22 और इसके फॉर्मिट पर जाएंगे यहां पर नोश आउटलाइन कर देना है उसके यहां पर लगाना है हमें तो लोगों लगाने के लिए आप इंसेट पर जाएंगे और यहां पर शेप एक ओवल शेप लेंगे हम यहां पर और एक काम और करिएगा च्ट्रोल जेट कर दे रहे हैं जो भी अगर आप ओवल शेप बना रहे हैं तो आप शिप्ट के साथ बनाएंगे तो वह एक शेप में बनेगा मतब आपका राइट लेफ्ट बड़ा चोटा नहीं होगा वह एक शेप में बनेगा मतब राइट तो उचाई या लंबाई है वो बराबर में बड़ा चोटा होगा तो यहां लिखेंगे हम PB और इसको साइज हम बड़ा कर देंगे को लिखेंगे यहां लर्न तो यहां पर इडिट करेंगे और यहां पर टेक्स बॉक्स और यहां पर एक टेक्स बनाएंगे हम यहां लिखेंगे लर्न लर्ण और इसको स्रेट करेंगे यहां पर होम पर जाएंगे और इसका हम साइज बढ़ा कर देंगे और यहां पर हम इसको फॉर्मेट पर जाएंगे और नो आउटलाइन कर देंगे और यहां पर जो रेट दिख रहा है रेट करने के लिए इस पर हम क्लिक करेंगे और यहां पर इग्नोर कर देंगे तो आप देख सकते हैं कि यह हमारा डिजाइन बनके तैयार है आप एक शिच्छ का बहुत ध्यांदी जीगा कि जो भी आप इसमें टेक्स लिखते हैं वह के अंदर लिखेंगे तो कोई भी अगर आपको राइट लेफ्ट या उपर नीचे करना है टेक्स को तो आप वह कर पाएंगे असानी से इसमें तो लिखा है मैंने यहां पर इसको हम थोड़ा सा उपर करना चाहें तो आसानी से कर सकते हैं मगर आप बॉक्स के अंदर ना ल हो जाएगा आप लिख भी आसानी से लेंगे मगर जो भी लिखेंगे आप टेक्स बॉक्स के अंदर ही लिखेंगे फिर भी आपको कहीं प्रॉब्लम आती है तो प्लीज कमेंट करिएगा मैं आपकी पूरी पूरी शाहता करने की कोशिश करूँगा थाइंक्स वा